किसान भाईयों विश्करमा दुलबा यूटू चलमें आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं पहुंचा हूँ विशाल एगरिकल्चर वरकर्स समाना पंजाब में और दोस्तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ विशाल 408 हर्वेस्टर कमेंड इसके बारे मैं आपको पूरी जानकरी देंगे जो बाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि दोस्तों नहीं आरे मिश्करमा दुलबा यूटू चलम पे मिलती है दोस्तों आपने हार्वेस्टर की वीडियो दो बहुत देखी होंगी मगर आज मैं आपको विशाल की टेक्निकली बाते बताना चाहता सब्सक्राइब करका जैन हमने इस हिसाफ से जैन किया है कि बिल्कुल विशी होई करांड को जो फसल टच रहती है उसको उठाने के लिए कभी प्रोबलम ना है नीचे से उठा सके अराम से और जो जितना वी है गयों है दान है सुआवी ने कोई भी फसल है क्रांड से उठा पतला माल थ्रैशर के पास जाए जब रम पतला माल थ्रैशर के पास घता है तो उसकी बजह से ना तो कोई चीजद चोप होती है ना पीछे कोई दाना आता है नहीं दाना तूटता है और सर इसके फिडर के पार जान कर देंगे सर फिडर की थोड़ी इसकी हमने लंबाई ज्यादा की वह और गेर का डाया बढ़ाया हुआ कि थ्रैशर के बास भी जो गया बहा जाता है वह भी गया बना रहे है रेगुलर पतला माल ध् जो जक हैं हमारे 45 एनन के हैं फीडर जक और इसके सीडी के जाम कर देंगे सीडी जे अड़ेस्टेवल है उपन हो जाती है यह नहीं के पूरी के पूरी उठानी पड़ेगी अराम से इसको उठा कर अगर इसको नीचे करना हो तो नीचे करने के लिए उपर बंदा खड़ा है को दबाएगा और नीचे आ जाएगी सर इसमें जो फैनल लगा हुआ है इसको इसके पर बियां कर दिएंगी इस में वर्म भाडी में भी हमने काफी कुछ चेंज किया हुआ है क्यूंकि वर्म बाडी की साइड वाले जो पले हैं वो भी हैवी किये हुए है कि कभी भी इनमे क्रेकिंग नाए और कभी चल गिले में चलते हुए गराउंड में फील्ड में कोई पत्थर टच हो जाता है बलोर के साथ तो बलोर को पेर करने के लिए पूरे का पूरा बलोर ओपन हो जाता है आगे को यह नहीं है कि पहले पीछे सी बॉक्स निकालना पड़ेगा फिर उसके जोड़ खत्म कर दिया क्योंकि जोड़ की वजह से थोड़ा बोल्ट लूज हो जाते हैं तो बोल्ट लूज हो जाने की बजह से बैड़ शाबड भी तूट जाती है और तो जाती है ऐसी को इसकाइट कभी नहीं आएगी और पीछे टेरों के बाज़ा बाज कर देंगें को बीकड कंपनी के आए और इसकी हिस्से के बाज़ा जा जाएगा हूए और इसकी कटाई वाले जो चेक सिस्टम दिया हूए और प्लेटें लगाई है यह कभी तूटें जी नहीं परना इन में प्रॉबल्म थोड़ी बहुत आ जाती है जब लेलेंड के लगी होती है तो वह तोटने का स्काइट उसमें रहता है कभी बोल्ट तोड़ दिया कभी कुन ही तोट गई और साइस के स्टाब आकरों में भी हमने काफी अंतर डाला हुए गैब कम किया है कि उपर से डेस्ट नीचे ना जाए क्योंकि गें हुआ सुआ विन हुआ स्टाब आकरों से सी बोक्स के उपर ज्यादा आ जाता है तो जब सी बोक्स अबर हो जाता है तो सी बोक्स से कई मचीनों में दाना चुरू हो जाता है हमारी मचीन में ऐसी कभी भी प्रावलम नहीं कि क्योंकि हमने स्टाब आकर का डिजैनी उसी साफ से बना दिया और सर इसक इंडिगेटर लगाये हुआ है सभी के उपर कवर लगाया हुआ कि कहीं को ठाचों को तूटने का खत्रा ना रही हुआ सर मैं यहां पर देख रहा हूं और उमें जब बहुत पत्ली देगी आपने कौन सी पत्ती लगाया और इसका क्या बेनिफिट रहता है एलिवेटर जो है इसका नीचे वाला जो है वो तीन अमम का है जो बाड़ी के साथ अटेच होता है और जो उपर वाला शावट वाला है अ उपर है यहां से देखेगा वो यह चार मम का है और यह कभी वैवरेशन ना करें और जैगिसे ना इसलिए हमने हैवी किया हुआ है कभी भी कोई किसी चीज में प्रावलम मा जाती है तो उसको अराम से शावट को बाहर निकाल के रपेर कर सकते हैं एलिवेटर उतारने की ज वो कभी भी कहीं से लूज नहीं होगी प्रॉपर अगर बच्चा भी इसको चलाएगा तो ब्रेक और कलच का दोनों का कम दंक से कर सकता है और सर मैं यहां पर देख रहा हूं इसका यह बढ़ा दिया गया है यहां थोड़ा हमने इसलिए कर दिया कभी क्या हो जाता है कि फी कभी भी गाड़ी यह नहीं कि दाना गिर आरी है पीछे से लो सर अम उपर आगे थे इसको जाए पावड़ी जब हमने उपर उठाई हुए थी उसको नीचे करने के लिए सिर्फ जिप पैडल ही दबाना पड़िगा तो पावड़ी सीधी हो जाएगे और सर इसके स्टेरिं कलच बेरिंग टू़ एक टूबा खर चले प्रेसर बेड के साथ और ससुर्ण के साथ को सेट के वड़ए राप रिए कर देंगे सीधी आगे पीसे भी अर्ड़ेश्टिबल होती है और एप डॉन होती है जैसे कि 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 लमबाई जादा होती है किसी कि च्ट होती है तो उसको करने के लिए सिस्टम दिया हुआ है और इसका क्या काम रहता है इंडिकेटर है लेफ्ट राइट का और इसके तूल के बार यहां करने के सर तूल सभी जो हाथ में कंट्रोल में आजाए आदमी चलाने वाले के पोर जेश्टिवल सभी है हमने और सार किसान भाई को से साथ मतलब म्यूजिक सिस्टम लगा कर देंगे पाणी वाला जो केने वह भी लगा हुआ है क्योंकि कस्टमर इसके उपर ड्रिलिंग का काम ना करे असानी से और सर मैं अपर देख रहा हूं यहां पर यह पर पूरी कवर की गई है ना यह इसलिए कवर टैंक ऊपर हो जाएगा तो इसमें बत्ती लगी हुई है तो बताएगी कि टैंक भर गया तो आदमी टाली में दाना डाल देया तो और सर इसमें मैं अपका इंजन भी देख रहा हूं इसमें कौन सा इंजन और इसमें इतना गैप क्यों दिया गया है इंजन में इंजन दोन और सर मैं से दिख रहा हूं कि काफी दा बढ़ा दिया गया इसमें इंजन लेलेंड कंपनी के इंजन दो आते हैं 101 और में इंजन बढ़ा फ्राइवीज छुटा फ्राइवीज हम जो है रेगुलर बड़ा फ्राइविल इंजन लगा रहे हैं जो के डीजल की खपत भी कम करता है 12-15 लिटर डेली डीजल कम खाता है और दूसरी बात हमारी जो रेडियेटर की जाली है लोग गुमाने वाली लगाते हैं एर कूल करते हैं उसको हमारी ये सिंपल जाली की गर असानी से उसको उपन करके काम कर सकते हैं पैसे जरूरत ही नहीं पड़ेगी आसा कुछ करने की लो सराम नीचे आगे थे सरा अगर आपकी ये मशीन किसान वाइनों लेनी हो तो कैसे और कहां से ले सकते हैं देखिये पंजाब में तो हम ड्रेक्टी दे सकते हैं हर्याना और इतनी बड़ी जान कर दी अगर हमारे पास कस्टमर जहां आकर आकर गाड़ी का सभी सिस्टम पूछना चाहता है तो आकर हम हमारे से पूछे हम बताएंगे टेक्निकल बातें उसको पूरा बिताएंगे जो उसके समझ में आएगी और कभी भी गाड़ी में कभी भी जाएंगे और वीडियो के नीचे मिल जाएंगे आप इन नंबर पर सपारकरी सारवस्टर को ले सकते हैं दोस्तों ऐसी और वीडियो देखने के लिए विश्करमत दलबा यूटू चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें दन्यावाद